अस्सलाम वालेकुम this is ODA Foxtrot from Defence Outpost तो आज अभी अभी एक ब्रेकिंग न्यूज़ आई है कि पीएसी को, जो कि पाकिस्तान एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स है, उसे एक एक्सपोर्ट ऑर्डर मिलने वाला है J F seventeen block three के लिए। जी हाँ आप सही सुन रहे हैं, ये जो ऑर्डर है, ये J F seventeen block three के लिए मिलने वाला है और तकरीबन आठ के करीब J F seventeen block three export किए जाएँगे एक मुस्लिम कंट्री को। ये एक हमारे काफ़ी क्रेडिबल सोर्स हैं ट्विटर के ऊपर एयर ऑपरेशन सिंडिकेट के नाम से। आप उनको फॉलो भी कर सकते हैं। उन्होंने ये खबर कंफर्म की है कि डील साइन होने वाली है। तो इसके साथ साथ उन्होंने अपने ट्वीट में ये भी हिंट दिया कि एक मुस्लिम कंट्री है और वो कंट्री है जिसके पाकिस्तान के साथ काफ़ी अच्छे डिफेंस टाइज हैं, डिफेंस कॉपरेशन है। तो अगर जे एफ सेवनटीन के इंटरेस्ट को लेकर देखें तो हमारे पास कंट्रीज़ की एक काफ़ी बड़ी लिस्ट है और उनमें से मेजोरिटी जो है मुस्लिम है, बाकी और भी कंट्रीज़ हैं। लेकिन हम क्योंकि ख़बर जो है वो मुस्लिम कंट्रीज़ पर आई है तो हम मुस्लिम कंट्रीज़ पर फोकस करेंगे। अब हमारे हिसाब से इस कैटेगरी में हमारे पास चार कंट्रीज़ आती हैं, जिनमें तुर्की, नाइजीरिया, इराक और अज़रबैजान शामिल है। इनमें से जो नाइजीरिया है वो पहले ही तीन J F seventeen Thunder operate करता है और रीसेंट रिपोर्ट्स के मुताबिक Nigerian air force J F seventeen Thunder की कैपेबिलिटी से काफ़ी ज़्यादा खुश है और उनके जो डिफेंस ओसेंट्स हैं या अकाउंट्स हैं वो ये सजेस्ट भी कर रहे थे कि नाइजीरियन एयरफोर्स और जे एफ सेवनटीन ले सकती है। ओवरऑल नाइजीरिया का जे एफ सेवनटीन लेने का चांस है, लेकिन यहाँ पे अगर हम इस चीज़ को देखें कि वो कंट्री ऑर्डर करेगी जिसके साथ पाकिस्तान की डिफेंस कॉपरेशन अच्छी है, तो नाइजीरिया कहीं ना कहीं उस कैटेगरी में नहीं आता, बिकॉज हमने उनको जे एफ सेवनटीन तो सेल किए हैं लेकिन इतनी ज़्यादा डिफेंस कॉपरेशन नहीं है हमारे साथ उनकी। अगला जो है वो तुर्की आ जाता है। आ, हमने रिसेंट खबर देखी कि तुर्की जो है वो स्टॉप गैप सोल्यूशन के तौर पर जे एफ सेवनटीन को प्रोक्योर कर सकता है और अगर देखें तो तुर्की और पाकिस्तान के दरमियान जो डिफेंस कॉपरेशन है वो मुझे नहीं लगता किसी और मुस्लिम कंट्री में ज़्यादा है। लेकिन यहाँ पे फिर डाउट्स हैं कि आया तुर्की वाकई J F seventeen block three में इंटरेस्टेड है कि नहीं। इवन क्रेडिबल सोर्सेज से इनपुट आ रही है कि ऐसा बिल्कुल है, वो इंटरेस्टेड हैं J F seventeen block three में। तो हम ये भी कह सकते हैं कि तुर्की भी हो सकता है, बिकॉज उनके पास जो है वो अपनी एफ फोर फैंटम की फ्लीट है, उनको उन्होंने रिटायर करना है या फिर उनको आ, साथ साथ उनको आ, उनके रीजन में एक एडवांटेज भी आ, हासिल करना है। तो J F seventeen block three एक परफेक्ट चॉइस है, लेकिन उनको कुछ कॉम्प्लिकेशंस आएंगी क्योंकि एक चाइनीज़ और पाकिस्तानी सिस्टम है, वो वेस्टर्न सिस्टम्स यूज़ करते हैं। उनके जो एवैक्सेस हैं, रेडार्स हैं, वो वेस्टर्न आर्किटेक्चर पर बेस्ड हैं, तो इंटीग्रेशन में थोड़ा इशू आएगा, लेकिन ये चीज़ नामुमकिन नहीं है। अगला जो कंट्री है वो इराक है।
ये भी रिपोर्ट्स आई थी कि इराक भी J F seventeen block three में इंटरेस्टेड है। इवन इराकी डेलीगेशन ने भी जो प्रोडक्शन लाइन है J F seventeen block three की पी एस सी कामरा के अंदर उनको विजिट भी किया था और रिसेंटली इराक ने हमसे सुपर मुशाक एयरक्राफ्ट भी प्रोक्योर किए हैं। तो इस चीज़ की पॉसिबिलिटी भी है कि इराक भी हो सकता है वो कंट्री जो कि J F seventeen block three की डील करने वाली हो, लेकिन इसमें हम हतमी तौर पर अभी कुछ नहीं कह सकते क्योंकि इराक और पाकिस्तान की जो डिफेंस कॉपरेशन है थोड़ी है। आखिर में जो हमारे पास एक और काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंटेंडर आता है वो है अजरबैजान। अजरबैजान की एयरफोर्स जो है उसको एक अच्छे four plus plus gen fighter की बिल्कुल ज़रूरत है क्योंकि उनकी फ्लीट में जो है वो काफ़ी पुराने रशियन और सोवियत टाइप के एयरक्राफ्ट हैं। तो वो भी इस J F seventeen block three program के अंदर इंटरेस्टेड थे और नेगोशिएशंस भी चली, उनकी डेलीगेशन ने पीएसी का विजिट भी किया। और अगर इस पॉइंट को देखें कि पाकिस्तान और अजरबैजान के दरमियान डिफेंस कॉपरेशन कितनी है तो इसमें भी हमें नज़र आता है क्योंकि हमने रिसेंटली उनको काफ़ी ज़्यादा वेपनरी एक्सपोर्ट की है तो डिफेंस कॉपरेशन भी अच्छी खासी है। तो अजरबैजान भी हो सकता है जो कि ब्लॉक थ्री लेने वाला हो। अब देखें, हमारा काम आपको एक इंसाइट देना कि कौन सी कंट्रीज हो सकती हैं। हमारे हिसाब से इसमें अजरबैजान और तुर्की हम इनको शॉर्टलिस्ट करते हैं कि ये वो दो कंट्रीज हो सकती हैं जो कि possibly J F seventeen block three acquire करने वाली हूँ। अब इसमें हतमी तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता, कुछ भी हो सकता है। और J F seventeen block three के लिए ये काफ़ी बड़ी बात है कि सिर्फ चंद महीने हुए हैं उस एयरक्राफ्ट को इंडक्ट हुए और उसका एक अगर एक्सपोर्ट ऑर्डर मिल जाता है तो ये उस पूरे प्रोग्राम के लिए और एज अ नेशन हमारे लिए बहुत फ़ख्र की बात है। बस यही आज की अपडेट है। वैसे तो हमारा पैटर्न होता है एक दिन छोड़ के एक दिन वीडियो का, लेकिन मैंने कहा कि ये एक ब्रेकिंग न्यूज़ है तो आपको इससे आगाह करते चलें। तो आज के लिए बस इतना ही। I hope आप लोगों को सारी बातें समझ में आ गई होंगी। अगली वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।